हेलो वेलकम तो थर्ड एपिसोड अफ टू मिनिट कॉंसेप्ट ऑफ केमिस्ट्री एंड अब हम यह देखेंगे कि यह डाय कार्बॉक्सलीक एसिट की नेमिंग यह बहुत इंपॉर्टेंट है बहुत साइब क्वेस्टेंस में पूछते हैं तो वह करनी कैसे चाहिए और कैसे आप याद रख सकते हों अब कार्बॉक्सलीक एसिट का कॉमन नेम इन जनरल क्वेस्टेंस में जब आते हैं तो कन्फूजन भी होता है तो वह याद कैसे रखोगी बहुत आसान सा एक ट्रिक है अब ट्रिक क्या क्या है तो पहले तो नेमिंग की बात कर लेते हैं देखो य नाम है Mellonic Acid अगर टू सी ओ रवेज ग्रूप अगर अटैच है और बीच में देखाल तू कितने का गयाप है 2-कारबन यहां पर मेलोनीक में कितने का गयाप है वन कारबन का औ। में कितने का जापन का साइमन्टेनिशली कि में कितने कार्बन का गया पहें और एडिय्पिक अशेड्ट का नाम आता हूं उसमें उसमें कितने हा जापन का अब नेमिंग कैसे याद रखोगे देखो अगर zero carbon का gap होता है तो उसका नाम आता है O से oxalic acid one carbon का gap होता है तो उसका नाम आता है M से malonic acid और अगर two carbon का gap है तो उसका नाम आता है S से succinic acid, three carbon का gap है उसका नाम आता है G से जिसका नाम है gluteric acid four carbon का gap है उसका नाम आता है A से adipic acid 5 carbon अगर gap है उसका नाम आता है P से palmic acid तो इसको याद रखने का एक बहुत असान सा तरीका है ये नाम तो सबको याद होते हैं और common name अगर exam में आते हैं तो भी आप याद रख पाते हो O oxalic, M melanic, S succinic, G gluteric, A adipic, P palmic तो O my son go and play O my son go and play तो आप बता दोगे कौन सा common acid का क्या नाम है